Hello everyone, welcome to Sampurna English. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के बीच LNMU BA PART-3 English Honours PAPER-5 से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। आप सभी स्टूडेंट्स हर हाल में इन सभी गेस क्वेश्चन को बढ़िया से जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन ना केवल इम्पोर्टेंट है बल्कि आपके Examination में आना लगभग लगभग तय है। PAPER-5 का ये सारा का सारा निचोड़ क्वेश्चन है, इसके अलावा अदर क्वेश्चन आपको Examination में देखने को नहीं मिलेगा। बढ़िया से इसको कर लीजिएगा। तो आइए ग्रुप वाइज मैं आपको गेस क्वेश्चन करके बतलाता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग ग्रुप ए में आ जाइए। ग्रुप ए में क्या होगा दोस्तों, क्रिटिसिज्म से संबंधित सवाल पूछा जाएगा। एग्जाम में टोटल दो सवाल पूछे जाएंगे, आपको एक का जवाब देना होगा और वो एक रहेगा पंद्रह मार्क्स का। तो क्रिटिसिज्म के लिए तो सिलेबस में ढेरों दिए हुए हैं, बट उतना नहीं करना है। आप केवल और केवल new classical criticism, feminism and Victorian criticism, इन तीन को कर लीजिएगा, निश्चिंत हो जाइएगा। ग्रुप ए आपका बढ़िया से कवर हो जाएगा। अब आइए ग्रुप बी की ओर। ग्रुप बी में क्या होगा दोस्तों, पोएट से संबंधित सवाल आएगा। एग्जाम में दो सवाल आएगा, एक का जवाब देना होगा और वो एक रहेगा पंद्रह मार्क्स का। जब आप ग्रुप बी का सिलेबस देखोगे तो वहाँ पे दस पोएट आपको देखने को मिलेगा, लेकिन उतना नहीं करना है। आप doctor Johnson and T S Eliot, इन तीन को, इन दो को हंड्रेड परसेंट कर लीजिएगा। इसके अलावा एस टी कोलेरीज और आई ए रिचर्ड्स, इन दो को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कर लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में आपको सवाल इन्हीं दो में से मिल जाएगा। ये दो, अ, एक्स्ट्रा रहेगा, बाय the वे अगर ना मिले तो ये आपका काम करेगा। वैसे इन चार को कर लेते हो फिर हंड्रेड परसेंट सवाल मैच करेगा ही करेगा। तो ग्रुप बी के लिए इतना सफिशिएंट रहेगा। ग्रुप सी में क्या होगा, तीन ऐसे आपको पढ़ना होगा। पहला ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट, दूसरा फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म एंड तीसरा फ्रंटाइट्स ऑफ क्रिटिसिज्म। और ये तीनों ऐसे टी एस इलियट के द्वारा लिखा गया है। आपके Examination में, PAPER-5 के Examination में इन तीन ऐसे से दो प्रकार का सवाल बनेगा। पंद्रह मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन और पंद्रह मार्क्स का एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन। एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन साढ़े सात, साढ़े सात मार्क्स करके आएंगे। दो सॉल्यूशन आपको देना होगा वहाँ पे, यानी कि दो का आंसर वहाँ पे जनरली देना होगा। बाद में कि लॉन्ग क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का रहेगा एक सवाल। तो ग्रुप सी का ये सिनेरियो है। अगला सेक्शन है ग्रुप डी का। ग्रुप डी में क्या होगा, ये सिलेबसलेस सेक्शन है। एक छोटा सा पोएम आएगा, जनरली आठ से दस लाइन का होगा, और उस पोएम को आप क्या करोगे, पहले लाइन बाय लाइन पढ़ो और उसको एक्सप्लेन करो।
केवल और केवल आपको पढ़ के एक्सप्लेन करना ही होगा, इसके अलावा कोई अदर वर्क नहीं होगा इस सेक्शन में। तो जब आप PAPER-6 and PAPER-7 पढ़ोगे तो वहाँ पे ढेरों पोएम है, स्पेशली छोटा-छोटा पोएम है जो कि इस सेक्शन के अंदर आपके Examination में देखने को मिलेगा, तो वहाँ से वो आपका कवर होगा। बाद बाकी ये सिलेबस लेस सेक्शन है, इसलिए मैं यहाँ पे कोई गेस क्वेश्चन आपको नहीं करा रहा हूँ। अगला सेक्शन यानी लास्ट सेक्शन है, यहाँ पे आपको कुछ लिटरेरी टर्म्स कवर करने होंगे। एग्जाम में 4 से 5 पूछे जाएंगे, आपको 2 का ही जवाब देना होगा और दोनों 10-10 मार्क्स करके रहेंगे। आप लोग affective fallacy, pathetic fallacy, structuralism, eco criticism and deconstruction, इस 5 को कर लीजिएगा। 110% इस 5 में से आपको 2 से 3 मिल ही जाएगा और आपको 2 का ही जवाब देना होगा, दोनों 10-10 मार्क्स करके रहेंगे, यानी 20 मार्क्स का ये भी सेक्शन रहेगा। तो PAPER-5 के लिए आपको इतना ही करना है। इतना अगर आप कर लेते हो फिर समझो आप 100 में से 100 मार्क्स का आंसर दे करके आओगे, वो भी ऑथेंटिक तरीके से, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा। और अभी जो भी क्वेश्चन मैं बतलाया हूँ इन सभी क्वेश्चन का आंसर सिंपल लैंग्वेज में हैंड रिटन नोट्स हमारे पास अवेलेबल है, आप चाहो तो आप ले सकते हैं। इतना ही नहीं, PART-3 के अंदर 4 ऑनर्स पेपर होता है, PAPER-5, PAPER-6, PAPER-7 and PAPER-8। इन चारों पेपर के लिए हम लोग ऑनलाइन बैच भी चला रहे हैं, तो आप लोग चाहो तो घर बैठे हमारे साथ जुड़ करके घर बैठे बढ़िया से तैयारी कर सकते हो। तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, अपना सेशन एंड यूनिवर्सिटी का नाम जरूर मेंशन कर दीजिएगा। Thank you so much everyone.